हेलो इन्वेस्टर्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल इन्वेस्टमेंट के बाजार पर। पूरा आपको प्रोसेस इस वीडियो में जानने को मिलेगा, कितना यहाँ पर allotment चांसेस है K R N heat exchangers के अंदर, कितने बिड्स यहाँ पर रिजेक्ट होती हुई देखने को मिली है, बिड्स क्यों रिजेक्ट होती है और क्या gmp चल रहा है और प्रॉफिट पर लॉट क्या है, सभी आपको इस छोटे से वीडियो में जानकारी मिलेगी। तो आप ज़रूर इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, इससे क्या है ज़्यादा लोगों को तक ये वीडियो पहुँचता हुआ देखने को मिले और सबको क्लियर होता हुआ देखने को मिले जो भी डाउट्स है। बाकी डिस्क्लेमर, ये वीडियो एजुकेशनल पर्पज़ के लिए अपने एडवाइजर की सलाह लेकर किसी ipo के अंदर अप्लाई अवॉइड करें। Starting with K R N heat exchangers issue size, तो कुल मिलाकर 342 करोड़ का ये इशू रहता हुआ देखने को मिल रहा था, जहां पर अगर आप allotment की बात करेंगे तो कल allotment आउट होगा, टाइमिंग का हम आगे बात आएंगे आपको। रिफंड्स 1 तारीख को आएंगे और 3 तारीख को इसकी लिस्टिंग है, तो दो तारीख, दो तारीख को छुट्टी है, इसलिए 3 तारीख को ipo लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा। बाकी यहाँ पर अगर ipo की बात करें तो 96.74 टाइम्स का ओवरऑल सब्सक्रिप्शन इस ipo में आया था। एंड यहाँ पर रिटेल की मैं बात कर रहा हूँ, एन आई आई 431 गुना बढ़ता हुआ देखने को मिला था, जिसमें से स्मॉल एन आई आई 401 गुना और बिग एन आई आई 445 गुना के आसपास बढ़ता हुआ देखने को मिला था। लेकिन बात हो रही है रिटेल पोर्शन की, रिटेल पोर्शन 96 टाइम्स भरा था, लेकिन जो एप्लीकेशंस यहाँ पर एक्सेप्ट होती हुई देखने को मिली है वो केवल 74 टाइम्स होती हुई देखने को मिले। तो मोर देन 15 टू 17% एप्लीकेशंस यहाँ पर रिजेक्ट होती हुई देखने को मिली है। एप्लीकेशन रिजेक्ट क्यों हुई है यहाँ पर, उसके पीछे कुछ कारण है। सबसे पहला कारण, अगर आपने ipo अप्लाई कर दिया है लेकिन आपने यूपीआई मैंडेट एक्सेप्ट नहीं किया है तो एक ऑप्शन वो आता है रिजेक्शन का। सेकेंडली, आपने ipo अप्लाई कर दिया है, यूपीआई पे एक्सेप्ट कर लिया, लेकिन उसके बाद आपने ipo कैंसिल कर दिया है तो आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाता है। थर्डली, आप कह सकते हैं कई बार क्या है आपके बैंक में एरर आ जाता है, जिससे क्या है फंड्स ब्लॉक नहीं हो पाते हैं, उसके कारण भी आप कह सकते हैं यूपीआई रिजेक्ट हो जाती है एंड मैंडेट रिजेक्ट हो जाता है। तो ये तीन कारण है जिसके कारण आप कह सकते हैं इतना रिजेक्शन होता हुआ देखने को मिल रहा है। तो इस ipo के अंदर इतना लोगों का रिजेक्शन होता हुआ देखने को मिला है। फोर्थली, एक और कारण होता है कि अगर आपने यूपीआई मैंडेट लगा दिया है लेकिन आपके पास मैंडेट ही नहीं आया है, मतलब आपने ipo अप्लाई तो कर दिया है लेकिन आपके पास मैंडेट ही नहीं आया है, जिसके कारण आपकी बिड रह जाती है। तो वो सब आप कह सकते हैं रिजेक्शन जो है इस ipo में होते हुए देखने को मिले। और करंटली अगर आप बात करेंगे तो मोर प्रिसाइजली हर 77 इन्वेस्टर्स में से एक लकी इन्वेस्टर को यहाँ पर allotment मिलता हुआ देखने को मिलेगा। तो जो बहुत लकी है उसी को बेसिकली इस ipo का allotment मिलता हुआ देखने को मिलेगा। एंड यहाँ पर allotment बिग शेयर की website पर आउट होता हुआ देखने को मिलेगा। सिंपल, अब आप मैं आपको पूरा प्रोसेस पर लेकर चलता हूँ। पहली बात, एक बात यह है कि आपको रात को 10 बजे के बाद यहाँ पर अपना allotment चेक करना होगा। जी हाँ, 10 बजे के बाद यहाँ पर allotment आएगा। कल के दिन की मैं बात कर रहा हूँ, आज allotment नहीं चेक करना है आपको। उसके बाद आपको सिंपल सा प्रोसेस करना है, big share ipo allotment status Google पर सर्च करना है। जैसे आप सर्च करेंगे पहली लिंक आ जाएगी, उस पर क्लिक करना है। After that server 1, server 2, कोई से भी एक सर्वर पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे आप उन सर्वर पर सिलेक्ट करेंगे उसके बाद एक ऐसा पेज ओपन होगा जहां पर आपको अपनी कंपनी सेलेक्ट कर लेनी है। कंपनी सेलेक्ट करने के बाद आपके पास पैन नंबर तो पैन नंबर डाले, अकाउंट नंबर तो अकाउंट नंबर डाले। आफ्टर दैट कैप्चा डाल के आप सर्च पर क्लिक कर दे। तो ये प्रोसेस के थ्रू आप अपना allotment ईजिली चेक करेंगे। और आई थिंक सो अगर 10 से 12 के बीच में allotment नहीं आता है तो दोस्तों मिडनाइट अपने को दो तीन बजे तक allotment देखने को मिलेगा। तो जो लोग अभी चेकिंग कर रहे हैं allotment के बारे में इतना सोच रहे हैं तो उनको बता देता हूँ अपना टाइम वेस्ट ना करें। कल रात को दस बजे के बाद ही अपने को allotment देखने को मिलेगा, ये तो ऑलमोस्ट कंफर्म है। बाकी यहाँ पर इसके अलावा कुछ प्रोसेस और है, जैसे कि डेबिट एंड क्रेडिट। अगर आपको डेबिट का एसएमएस आ जाता है तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपको allotment लग चुका है, लेकिन ऑन द अदर साइड आपके पैसे आपके अकाउंट में रिफंड आ चुके हैं, तो सॉरी टू से आपको allotment नहीं लगा है। तो आप डेबिट क्रेडिट के एसएमएस आप कह सकते हैं वो देखते रहिएगा। इसके अलावा अगर आप नेट बैंकिंग इनेबल है तो नेट बैंकिंग में जाकर अपनी ट्रांजैक्शन हिस्ट्री चेक कर सकते हैं। यूपीआई मैंडेट में जाकर अगर तीनों टिक आ चुके हैं तो congratulation you got the allotment वहाँ पर लिखा हुआ होगा। तो वो डेफिनेटली दोस्तों आप कह सकते हैं तरीके हैं जिनके थ्रू allotment आप आसानी से चेक कर सकते हैं। बाकी बीएसई की website भी है, बट बीएसई की website पर maximum times no record found आता है, इसलिए मैं यही कहूँगा कि थोड़ा सा वेट कर ले और बिग शेयर की website पर ही अपना allotment आखिर चेक करें। बाकी यहाँ पर अगर आप बात करेंगे gmp की, तो बेसिकली gmp 125% चल रही है और आप मान के चलिए अगर 10-20 परसेंट तीस परसेंट गिर भी जाती है तो भी 80-90 परसेंट तो इस ipo में कहीं नहीं गया और 80-90 परसेंट डेफिनेटली कम नहीं होता है। इसलिए बस आपको allotment लग जाए, आपकी लॉटरी यहाँ पर पक्की लगती हुई देखने को मिलेगी। प्रॉफिट पर लॉट की बात करें करंट ग्रे मार्केट के हिसाब से, तो basically current grey market premium के हिसाब से सत्रह हज़ार आठ सौ दस रुपये का मुनाफा बनता हुआ देखने को मिल रहा है। तो बढ़िया मुनाफा है और I think so अगर आपको allotment नहीं भी मिलता है तो आगे hyundai ipo आ रहा है एंड एफकॉन्स I think आता हुआ देखने को मिल रहा है, वारे आएगा, स्विगी का ipo आएगा, आईपीओस की लाइन लगती हुई देखने को मिलेगी। कंसिस्टेंटली अप्लाई करिए, अपने फैमिली मेंबर्स के थ्रू अप्लाई करिए, फ्रेंड्स के थ्रू अप्लाई करिए, जिससे आपके allotment चांसेस इंक्रीज होते हुए देखने को मिले और अल्टीमेटली आपका प्रॉफिट होता हुआ देखने को मिले। तो यही है मेरी सलाह। बाकी अगर आपकी और भी कोई क्वेरी है तो ज़रूर आप कॉमेंट करके बता सकते हैं। Thank you friend watching this video.